Hello everyone, welcome to Shiksha Medics YouTube educational channel. तो आज का हमारा टॉपिक है DOLO 650 tablet. जानेंगे इसके basic use, side effects, contraindications और डोज के बारे में। तो DOLO 650 tablet में जो कंटेंट है, जो उसका जेनरिक कंपाउंड है, वो paracetamol है। तो paracetamol एक non steroidal anti inflammatory drug है, जिसे हम दो कंडीशन में यूज़ कर सकते हैं, जैसे एनाल्जेसिक एंड एंटीपायरेटिक। तो एंटीपायरेटिक का यूज़ हम देखें तो fever को कम करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है, बुखार कम करने के लिए। और एनाल्जेसिक हम देखें तो जो पेन होता है उसे रोकने के लिए इसका यूज़ किया जाता है जनरली। अगर इसके बेसिक यूज़ देखें तो जैसे मैंने आपको बताया कि एनाल्जेसिक एंड एंटीपायरेटिक दोनों कंडीशन में हम इसका यूज़ कर सकते हैं। तो fever की जो कंडीशन रहती है, जब fever रहता है तो उस कंडीशन में इसका यूज़ किया जाता है। और जो जैसे mild और मॉडरेट पेन, कहाँ पर जो headache है, पीरियड्स है, टूथेक है, मतलब दांतों में दर्द है, बैक एक पीठ का दर्द है, ऑस्टियो ऑस्टियोआर्थराइटिस है, और कई प्रकार मतलब कि कई प्रकार के कॉम्प्लिकेशंस की वजह से पेन है, तो उस कंडीशन में भी हम इसका यूज़ कर सकते हैं। मतलब कोल्ड है, fever है, उसकी वजह से अगर बदन दर्द है तो उन कंडीशन में हम इसका यूज़ कर सकते हैं। तो अगर इसका डोज हम देखें तो कम से कम जो इसका डोज लेना है हमें तो चार से पाँच घंटे के अंतर से इसका डोज हमें लेना चाहिए। 650 अगर टैबलेट हम ले रहे हैं तो दिन में दो या तीन बार बस, उससे ज़्यादा हमें ये मेडिसिन नहीं लेनी चाहिए। तो अगर इसके SIDE EFFECTS हमें रोकने हैं तो आ, कम से कम और आ, कम से कम एक टैबलेट या ज़्यादा से ज़्यादा तीन टैबलेट ही हमें लेनी चाहिए और हर टैबलेट के बीच में छः से चार घंटे का गैप होना चाहिए। और इसे तभी यूज़ करें जब आपको fever है, मतलब fever के वजह से कॉम्प्लिकेशंस है, जैसे fever है, कोल्ड है और उसके वजह से पेन हो रहा है, जैसे पेन के हमने बात करी तो उस कंडीशन में हम इसका उपयोग कर सकते हैं। तो जनरली इसका पेन के समय ही यूज़ करना चाहिए और अकॉर्डिंग टू फिजिशियन एडवाइस ही हमें ये मेडिसिन लेनी है, खुद सेल्फ मेडिसिन नहीं करनी चाहिए, उसकी वजह से हमें SIDE EFFECTS भी होने के चांसेस रहते हैं। अब अगर इसके SIDE EFFECTS हम देखें तो रैश और स्वेलिंग आ सकती है हमारे बॉडी पे, उसी के साथ डार्क यूरिन मतलब डार्क कलर का पेशाब हो सकता है, क्ले कलर का स्टूल हो सकता है, उसी के साथ constipation, fatigue, dizziness, drowsiness, weakness जैसा फील हो सकता है, लो ब्लड प्रेशर होने के चांसेस रहते हैं और नोजिया हो सकता है इसकी वजह से। और जो मेन इसका साइड इफ़ेक्ट हम देखें तो लीवर डैमेज करता है, हेपेटोटॉक्सिसिटी आता है इसके अंदर, तो कुछ उसके SIDE EFFECTS है। अगर हम वार्निंग की बात करें तो कौन से पेशेंट में हमें ये मेडिसिन नहीं लेनी है, तो जिसको हाइपर सेंसिटिविटी है paracetamol की वजह से, उन पेशेंट्स में हमें ये मेडिसिन नहीं देनी चाहिए।
उसी के साथ जिसका लीवर डैमेज है, जो पेशेंट का ऑलरेडी लीवर डैमेज है या फिर लीवर की कोई कॉम्प्लिकेशंस है तो तब भी हमें ये paracetamol नहीं देनी है। आ, किसी को अगर किडनी फेलियर है तो उन कंडीशन में भी हमें paracetamol नहीं देनी है। और और अगर paracetamol लेने के बाद अगर आपको कुछ भी SIDE EFFECTS या फिर कॉम्प्लिकेशंस दिखती है तो जल्दी से जल्दी अपने फिजिशियन को जाके दिखाना चाहिए। तो ये था complete lecture Dolo six fifty tablet के बारे में। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you. Hello everyone, welcome to Shiksha Medics YouTube educational channel.